स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे CBSE Class 10 का अर्थशास्त्र का आपका चैप्टर नंबर थ्री है, मुद्रा और साख। उसके बारे में हम कुछ important questions mcq में भी और लॉन्ग आंसर टाइप में डिस्कस करेंगे जो कि आपके पेपर में आते हैं। पहले यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं जो कि आपको क्वेश्चन करने से पहले पता होनी चाहिए, वरना आपको क्वेश्चन नहीं समझ आएगा। जो मुद्रा विनय व माध्यम सामान्य रूप से स्वीकार्य है, जो यानी जो पैसे हैं आपके वो सभी रूप में स्वीकार्य हैं, जो मूल्य के मापक तथा भंडार के रूप में कार्य करती है, यानी आप उससे कुछ भी खरीद सकते हैं और बेच सकते हैं। कागज़ मुद्रा कागज़ के काम के बने विभिन्न अंकित मूल्य के नोटों से है। धातु मुद्रा सोना, चांदी, निकल, तांबा आदि किसी भी धातु से बनी मुद्रा को धातु मुद्रा कहते हैं, यानी किसी भी धातु से बनी मुद्रा को हम धातु मुद्रा कहेंगे। और बैंकिंग उधार देने या निवेश करने से ध्येय से जनता से मांगने पर या चेक आदि के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय जमाएँ स्वीकार करने को हम बैंकिंग कहते हैं। यानी उधार देना या पैसे जमा करना या फिर लोन लेना, चेक डिपॉजिट करना, इन सबको हम क्या कहते हैं, बैंकिंग। औपचारिक ऋण के अंतर्गत यानी अगर एक पॉजिटिव आप कर्ज लेंगे तो यहाँ पे बैंक आपको सरकारी समितियों के लिए कर्ज आते हैं। अनौपचारिक ऋण में साहूकार, यानी अगर आप एक अच्छे कहीं अच्छी जगह से कर्ज लें तो उसमें बैंक आएगा, और अगर आप कहीं अच्छे जिसमें इंटरेस्ट भी आपको ज़्यादा देना पड़ता है, जैसे आप किसी साहूकार, व्यापारी या मालिक से लेते हैं तो वो अनौपचारिक ऋण में आता है। नेक्स्ट है, अब यहाँ पे हम क्वेश्चन करते हैं, भारत में विनिमय माध्यम से के रूप में कौन सी करेंसी का प्रयोग किया जाता है? डॉलर का नहीं करा जाता, पाउंड का नहीं करा जाता, यूरो का नहीं करा जाता, रुपयों का। डॉलर का यूएस में और यूरो का यूरोप वगैरह में करा जाता है। मुद्रा को विनिमय विनिमय का माध्यम कहा जाता है, क्यों? क्योंकि इसे किसी भी वस्तु या सेवा के लिए सरलता से बदला जा सकता है। तो यस, इसमें दोहरे संयोग की आवश्यकता से छुटकारा पड़ता है, यानी आपको एक सामान के बदले दूसरा सामान वो उससे बच जाते हैं हम, तो यस ये भी सही है। और ये विनिमय प्रक्रिया में मध्यस्थता का कार्य करती है, तो यस ये भी सही है। तो तीनों ऑप्शन आपके करेक्ट है, यानी उपरोक्त सभी आ जाएगा। मुद्रा का नि-, निर्गमन किसके द्वारा किया जाता है? तो केंद्रित सरकार की ओर की से भारत रिजर्व, तो यस यही होता है, वही इसे चेक करती है, वही इसे बनाती है, सब कुछ वही करती है आरबीआई। निम्नलिखित में साख के औपचारिक साधनों में नहीं आते, यानी आप किसी से लोन लेते हैं तो औपचारिक साधनों में बैंक आएगा, सहकारी समितियां आएँगी, और क्या नहीं आएगा, कर्मचारी से हम आप लोन नहीं ले सकते, तो ये नहीं आएगा।
H sorry S H G क्या है? एस एच जी यानी ये क्या है हमारा? ये स्वयं सहायता समूह है या स्वयं हस्तकला समूह है या सामाजिक सहायता समूह है या समाज सहायता समूह है? तो ये स्वयं यानी सेल्फ हेल्प ग्रुप, हिंदी में, इंग्लिश में कहते हैं हम सेल्फ हेल्प ग्रुप। सेल्फ मतलब स्वयं, हेल्प मतलब सहायता, ग्रुप मतलब समूह, यानी स्वयं सहायता समूह। फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से करेंसी मुद्रा का रूप है। तो करेंसी आपकी कैसी होती है? अभी अभी करेंसी आई है तो वो आधुनिक रूप है। निम्नलिखित में से बैंक साख का कौन सा साधन है? तो बैंक हमारा जो है औपचारिक में आता है, यानी बैंक सही है और अनौपचारिक में साहूकार वगैरह आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में साहूकार उधार राशि पर ब्याज लेता है और जब वो उधार देता है तो कितना राशि लेते हैं, मतलब कितना ब्याज लेता है? बहुत ज़्यादा लेता है, तो इसमें आता है बहुत अधिक और बैंक कम लेते हैं। निम्नलिखित में बांग्लादेश के ग्रामीण बैंक में कर्ज लेने वाले अधिकांश कौन है? अधिकांश जो है वो महिलाएँ हैं जो कि ग्रामीण बैंक से कर्ज लेती हैं। और ग्रामीण अगर आप गाँव से ही सुने ना तो गाँव में आप महिलाएँ ही टिक करेंगे। धनी परिवारों के लिए जो लोन लेते हैं वो कौन सा मुख्य स्रोत है? लोन लेने का धनी परिवार जो है वो औपचारिक से ही लेते हैं और जो ग्रामीण परिवार होते हैं, जो पुअर होते हैं, गरीब होते हैं, वो अनौपचारिक तरीके से लेते हैं क्योंकि उनके पास आ, अपनी ज़मीन या कुछ दावा रखने के लिए नहीं होता। सिक्कों के प्रयोग से पहले निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु का मुद्रा के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो पहले दुकान नहीं, आ, मकान नहीं, खेत नहीं, अनाज और जो गाय होती थी उनका कैटल का यूज़ करा जाता था। फिर यहाँ पे सेम वही क्वेश्चन दे रखे हैं आपको, बस ये वन वर्ड में दे रखे हैं। अब हम इसके लघु दीर्घ प्रश्न करते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई क्या क्या कार्य करता है आपको लिखना है। तो वो सरकार की ओर से मुद्रा जारी करता है, तो यस। वो बैंकों और समितियों की कार्यप्रणाली पर नज़र रखता है कि बैंक सही से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। वो ब्याज की दरों व ऋण की शर्तों पर निगरानी रखता है, यानी कि ब्याज की दर कम ज़्यादा तो नहीं ले रहा बैंक, और कर्ज की शर्त जो होती है वो सब देखता है। बैंक कितना नगद शेष अपने पास रखे है उसकी सूची रखता है, यानी अब कोई अपना पैसा इसमें भेज रहा है, अब उसने दस हज़ार भेजना है और बैंक ने तो दस हज़ार लोन पे ही दे दिया, तो वो उसे अगर उसे कभी निकालना हो तो उसे बैंक कैसे देगा? तो इसलिए वो देखता है कि कितना नगद शेष है उसके पास और उसकी सूची रखता है। और ऋण जो है वो किस प्रकार वितरित किए जा रहे हैं इस पर नज़र रखता है कि सारे बैंक जो लोन जो दे रहा है वो सारे प्रॉफिटेबल यानी बड़े ट्रेडर्स को ही ना दे, छोटों को भी दे, जिनसे वो भी उनकी पावर्टी ख़त्म हो जाए, यानी वो गरीबी उनकी हट जाए। समर्थक ऋणाधार क्या है उदाहरण सहित बताओ, यानी जो कर्ज जो आप लेते हैं उसका समर्थक, उधारदाता उधार प्राप्तकर्ता से समर्थक ऋणाधार के रूप में परिसंपत्तियों की मांग करता है, जिन्हें बेचकर वह अपनी राशि ऐसी वसूल कर सके। ये परिसंपत्तियाँ ही हमारा समर्थक ऋणाधार कहलाती है। जैसे कृषि भूमि, जेवर, मकान, यानी समर्थक ऋणाधार यानी आप कुछ चीज़ लेते हैं, कुछ उधार लेते हैं किसी से और अपने कोई चीज़ गिरवी रख देते हैं, उसे हम समर्थक ऋणाधार कहते हैं। साख के औपचारिक व अनौपचारिक क्षेत्र की विशेषता बताइए। तो आपको बताना है क्रेडिट यानी लोन की औपचारिक क्षेत्र और अनौपचारिक क्षेत्र। जो बैंक होते हैं वो सह, सह, सहकारी समिति होते हैं, यहाँ पे महाजन या साहूकार या रिश्तेदार होते हैं। यहाँ पे जो होता है वो ब्याज दर कम होता है, यहाँ पे अनिश्चित और अधिक होता है। यहाँ पे उधार लेने वाले का शोषण नहीं किया जाता, पर यहाँ पे उसे मार डालने, काट डालने की धमकी भी दी जाती है। ऋण वापस करने के लिए अनावश्यक दबाव नहीं, यानी आप कर्ज दे रहे हैं तो आपको ज़्यादा दबाव नहीं दिया जाता, पर यहाँ पे कर्ज जाल में फंसने की संभावना, यानी कर्ज जाल में डेट ट्रैप कहते हैं इंग्लिश में, कर्ज जाल में आप फंस जाते हैं, यानी पहले वाले का देने के चक्कर में आप दूसरे से ले लेते हैं, क्योंकि अगर आप नहीं देंगे ना उसे तो वो आपको मार देगा। पहले वाले का लेने से दूसरे के लिए फिर लेते हैं, फिर दूसरे का चुकाने के लिए हम तीसरे से लेते हैं और तीसरे का चुकाने के लिए चौथे से, और ऐसे हम लेते जाते हैं क्योंकि हमें खुद को भी तो खाना है और बिना खाए तो कोई ज़िंदा रहेगा नहीं। नेक्स्ट है, क्या कारण है कि कुछ व्यक्तियों या समूहों को बैंक कर्ज देने को तैयार नहीं होते? तो कुछ व्यक्ति और समूह को बैंक कर्ज देने के लिए इसलिए तैयार नहीं होते क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में बैंक की जो होती है वो बैंक नहीं होते, समर्थक ऋणाधार भी नहीं होता उन पे, यानी कुछ गिरवी रखने के लिए नहीं होता, ज़रूरी कागजात भी नहीं होते कि उनके पास कोई घर हो, और ऋण की शर्त यानी कर्ज की जो शर्त है वो भी वो पूरी नहीं कर पाते। अब ऐसे लोगों को आप पैसे क्यों ही देंगे जो आपका पैसा कभी वापस लौटा ही ना पाए, कोई भी नहीं देगा, तो ये रीज़न होता है। वस्तु विनिमय प्रणाली की कोई तीन सीमाएँ बताइए। तो वस्तु विनिमय जो होती है वो दोहरे शर्त की को पूरा करना आवश्यक होता है। धन या मूल्य में संचय में कंठाई कठिनाई होती है। अविभाज्य वस्तुओं का विनिमय कठिन और वस्तुओं को भविष्य में प्रयोग के लिए संग्रहित करना लंबे समय तक कठिन होता है। सेवाओं का मूल्य धारण व विनिमय में कठिनाई होती है। क्या सलीम और सपना दोनों के लिए ऋण एक सी परिस्थिति उत्पन्न करता है? आपने सलीम की कहानी पढ़ी थी, वो जूता बेचकर, और सपना की पढ़ी थी कि वो डेट ट्रैप में फंस गई, यानी कर्ज जाल में वो फंस गई थी।
उन दोनों की जो परिस्थिति है वो क्या क्या एक सी दोनों के लिए ऋण जो है वो एक सा होता है? नहीं। जो सलीम है वो ऋण, सलीम के लिए जो कर्ज है वो सकारात्मक भूमिका निभाता है, उसमें उसने लाभ भी कमा और जो अपना कर्ज लिया था वो भी चुका दिया। पर स्वप्ना के लिए वो नकारात्मक होगा, वह कर्ज चुकाने में और लाभ कमाने में असमर्थ रही और वो ऋण जाल यानी कर्ज जाल में फंसती गई और उसे अपनी ज़मीन भी बेचनी पड़ी। सातवां प्रश्न है, कर्ज जाल कब बनता है? आपको बताना है। तो कर्ज अभी मैंने अभी बताया था, जब कर्जदार अपना पिछला जो कर्ज है वो चुकाने में असमर्थ होता है और पुराने कर्ज को चुकाने के लिए वो नया कर्ज लेता है, उस कर्ज अदायगी के लिए उसे परस्पर अपनी ज़मीन भी बेचनी पड़ती है, उसकी आर्थिक स्थिति बद से बदतर हो जाती है, उसे हम कर्ज जाल कहते हैं। कर्ज की शर्तें क्या होती हैं, या ऋण, कर्ज को ऋण ही कहते हैं। मैं कर्ज बोल रही हूँ कि आपको समझ आ जाए अच्छे से। तो ऋण की शर्तें क्या होती है, कर्ज की शर्तें क्या होती है, ये किस प्रकार अलग होती है। तो कर्ज लेने के लिए ब्याज दर कि आप कितने इंटरेस्ट के साथ दे रहे हैं, कितने ब्याज के साथ देंगे। समर्थक ऋण आधार यानी आपके पास वो होना चाहिए, आपको कुछ गिरवी रखने के लिए सामान होना चाहिए कि अगर आप लोन, आप कर्ज नहीं दे पाए तो हम वो सामान अपने पास ही रख लें। और जितने कागज़ जैसे आपका डॉक्यूमेंट, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स आपके, जैसे आप, आपका आधार कार्ड वगैरह, और भुगतान के तरीकों को सम्मिलित रूप से हम कर, जो कर्ज़ है उसकी शर्तें कहते हैं। कर्ज़ की शर्तें जो होती है वो अलग अलग होती है लोगों के लिए। गरीबों के लिए स्वयं सहायता समूह संगठन के पीछे मूल विचार क्या है? तो ये गरीबों को संगठित रूप से कार्य के लिए प्रेरित करना, स्वयं रोजगार के लिए प्रेरित करना, शोषण से बचना और कर्जदारों को कर्ज जाल में से बचाना, इसका यही मेन मोटो है। और सभी महिलाओं को स्वावलंबी बनाना, रोजगार के अधिक अवसर उपलब्ध करवाना। दसवां प्रश्न है हमारे में, भारत में औपचारिक ऋण क्षेत्र को विस्तृत करना क्यों आवश्यक है? तो भारत में औपचारिक स्रोतों से ऋण प्राप्ति आसान होती है, परंतु अनौपचारिक से ना, मतलब आप किसी साहूकार के पास जाएंगे और आप कहेंगे कि हमें एक लाख रुपए दे दो, तो वो दे देंगे आपको बिना ज़्यादा किसी डॉक्यूमेंटेशन के, तो वो ईजी हो जाता है। ब्याज पर वो कहता है कि हम इसके दस परसेंट ब्याज की दर से आप देंगे वापस, यानी जब आप अगली बार जब कर्ज लौटाएंगे तो दस हज़ार रुपये, एक लाख दस हज़ार रुपये देंगे। तो ये अनिश्चित और ऊंची होती है। गरीब और अशिक्षित लोग जो होते हैं वो आसानी से ऋण जाल में फंस जाते हैं, क्योंकि वो लोन नहीं पे कर पाते वापस, क्योंकि ब्याज दर भी ज़्यादा हो जाता है और, और उनकी अगर फसल नहीं हो पाता तो वो नहीं दे पाते। और आप लिखेंगे ग्रामीण क्षेत्रों में साहूकारों पर निर्भरता कम करने के लिए छोटे कर्जदारों को आसानी से ऋण उपलब्ध कराने के लिए। तो यहाँ पे आपका जो चैप्टर मुर्दा और साख था वो हमने कर लिया। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। Thanks for watching video, bye bye guys.